बता दें कि मतगणना के दौरान सबसे पहले संसद भवन में डाले गए वोटों की गिनती की जाएगी। 18 जुलाई को हुए मतदान के दौरान संसद भवन में कुल 730 वोट डाले गए थे। इस दौरान कुल आठ संसद मतदान प्रक्रिया में हिस्सा नहीं ले पाए थे। इसके बाद राज्यों की विधानसभाओं में डाले गए वोटों की गिनती शुरू होगी। इसके लिए इंग्लिश अल्फ़ाबेट के हिसाब से 10 राज्यों की मतपेटी बारी बारी निकाली जाएगी। देश के पंद्रहवें राष्ट्रपति को चुनने के लिए सोमवार को यानी बीते 18 जुलाई को मतदान हुआ था। इस दौरान संसद भवन में निन्यानवे पॉइंट अट्ठारह फ़ीसदी मतदान हुआ था। वहीं देश के 10 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में 100 फ़ीसदी मतदान हुआ था। हालाँकि इस दौरान कई राज्यों में क्रॉस वोटिंग भी हुई थी। राष्ट्रपति चुनाव में सबसे अधिक वोट पाने वाले विजेता नहीं, बल्कि एक निश्चित कोटे से अधिक वोट पाने हर उम्मीदवार के लिए डाले गए वोटों को जोड़कर दो से विभाजित किया जाएगा और फिर उसमें एक जोड़कर कोटा निर्धारित किया जाएगा। इस वैल्यू से अधिक वोट पाने वाले उम्मीदवार की जीत तय होगी। यूपी के एक विधायक के वोट का मूल्य 208 है, जो कि सभी राज्यों के मुकाबले ज़्यादा है। इसके बाद झारखंड और तमिलनाडु के विधायकों के मत का मूल्य एक सौ छिहत्तर है, जबकि महाराष्ट्र के विधायकों के वोट का मूल्य 175 है। वहीं सबसे कम मूल्य सिक्किम के विधायकों का केवल सात है। बता दें कि चौंतीस दलों ने विपक्षी उम्मीदवार और पूर्व केंद्रीय मंत्री यशवंत सिन्हा को समर्थन देने का ऐलान किया है। वहीं एनडीए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को चौवालीस दलों ने समर्थन देने का ऐलान किया है। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.